Hey everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं शिप्रा तिवारी और यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराया जाता है मेरे बच्चों, ताकि आप अपनी लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सके। सो, आज की कहानी जो मुझे सुनानी आप सुनेंगे सिर्फ और सिर्फ अपनी शिप्रा मैम की जबानी बच्चों। और मेरे ख्याल से आज आपको पता है कि आपको क्या पढ़ना है। आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर का पहला दूसरा लेक्चर जो कि है Microbes in Human Welfare. उसमें पहले लेक्चर में मैंने आपको ये सिखाया कि इस चैप्टर का कंटेंट क्या है, माइक्रोब्स क्या होते हैं, कहाँ कहाँ पाए जा सकते हैं, कैसे उगाए जा सकते हैं। और आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ सबसे पहला यूज आपके माइक्रोब्स का, जो अच्छे वे में, खराब वे में नहीं, बीमारी कॉज करने में नहीं। तो आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ कि एक माइक्रोब कैसे कैसे आपके घर में काम आ सकता है। उसके पहले अगर आप डॉक्टर बनना चाहते हैं या आप इंजीनियर बनना चाहते हैं तो हमारी वेल क्वालिफाइड टीम को फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। चलो आइए बात करते हैं आगे। Microbes in Human Welfare में पहला जो <clears throat> कहानी है वो है बच्चों जी हमारी, आपके घर पे क्या यूज होता है बताइए। आपकी मम्मी माइक्रोब्स का इस्तेमाल करके क्या बनाती है? मैम हमारी मम्मी तो दही बनाती है, ठीक है, तो लिखो ना। सबसे पहले तुम्हारी मम्मियां बनाती curd. मैम जी हमारी मम्मियां पनीर भी बना लेती हैं कई बार, पर पनीर फर्मेंटेशन ही नींबू से बनता है। मैम हमारी मम्मियां जलेबी भी बना लेती हैं। मैम हमारी मम्मियां dosa इडली भी बना लेती है। और क्या बनाती तुम्हारी मम्मी बताओ? माइक्रोब्स का इस्तेमाल और कहाँ होता है? मैम कई हमारी मम्मी तो bread भी बना लेती हैं। और तुम्हारी मम्मी क्या बना सकती हैं? और अगर आप थोड़ा और यूज करें तो हाउस होल्ड में हमें cheese भी मिल जाता है। Paneer is a type of आपका रॉ cheese, राइट। ये आपका कैसा है, डोमेस्टिक cheese है जो आप घर पे ही बना लेते हैं। तो आप cheese भी बना सकते हैं बच्चों, ठीक है। और क्या बना सकते हैं आप? छाछ बना सकते हैं, yoghurt बना सकते हैं। और आप और क्या बना सकते हैं, जो आपके इंडोनेशियंस रहते हैं वो टेम्प बनाते हैं एक डिश, ठीक है। सॉक्रॉट एक डिश होती है जिसमें हम फर्मेंटेड कैबेज को खाते हैं, मिर्च को खाते हैं, ये सारी चीजें, ठीक है। तो बहुत सारा जो है घर पे अपन माइक्रोब्स का इस्तेमाल करते हैं। एक्चुअली ये सब डिश ना एक्सीडेंटली इन्वेंट हुई होंगी, क्यों कि <clears throat> मान लो कि दाल चावल पीसते हैं अपन लोग, उसके बाद रख देते हैं, उसके बाद अपन लोग उसने देखा कि थोड़ी देर बाद फ्लफी हो गया, जाके गैस पे चढ़ा दिया तो स्टीम हो गया, वाह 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 बड़ा अच्छा टेस्ट आया। तो मुझे ऐसा लगता है कि सारी डिशेज एक्सीडेंटली डिस्कवर हुई होंगी। पर ये सारी डिश जो भी यहाँ पे लिखी हैं दे आर एक्सट्रीमली हेल्दी बच्चों, ठीक है। नॉर्मल फूड से ये एक्सट्रीमली हेल्दी होती हैं, बहुत ज़्यादा हेल्दी होती हैं। खाने में ये बहुत सारे ऐसे न्यूट्रिएंट आपके ऐड कर देती हैं जिसकी वजह से इनकी न्यूट्रिशनल वैल्यू जो होती है वो बढ़ जाती है। इसलिए लोग कहते हैं कि जब भी हम नाश्ता करें तो हमेशा फर्मेंटेड फूड का करना चाहिए। इडली, dosa और आपका curd खाना चाहिए, आपका ढोकला खाना चाहिए। ये सब जो होते हैं ये बहुत सारे न्यूट्रिएंट विटामिन्स खाने में ऐड कर देते हैं जो आपकी गट के लिए बहुत अच्छे होते हैं। चलिए, सो, सबसे पहले हाउस होल्ड प्रोडक्ट में we are talking about the dairy products. मेरे प्यारे बच्चों, dairy products में आपको पता है कि everything is related with the milk.
ठीक है, किससे रिलेटेड है बच्चों जी? मिल्क से रिलेटेड है। और लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया, मतलब बेसिकली पूरे डेयरी इंडस्ट्री में फर्मेंटेशन में सबसे ज्यादा जो रोल प्ले करता है वो होता है lactobacillus, which is a most popular type of lactic acid bacteria. ठीक है, ये करता क्या है आइए डिस्कस करते हैं हम लोग, क्या वो रोल है आपके लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया का। डेयरी इंडस्ट्री में अगर हम, डेयरी इंडस्ट्री नहीं, घर पे अगर हम दही जमा रहे हैं तो डेयरी में सबसे इंपॉर्टेंट, ध्यान से सुनिएगा बच्चों, देखो इधर आ जाओ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है वो है आपकी ये, ठीक है, ध्यान से समझिएगा। डेयरी इंडस्ट्री में सबसे बड़ा रोल जो है वो मैं इंडस्ट्री इंडस्ट्री बोल रही हूँ पर आपको घर वाले की बात करें, इंडस्ट्री हम नेक्स्ट लेक्चर पे बात करेंगे, ठीक है। तो डेयरी की अगर हम बात कर रहे हैं बच्चों, तो डेयरी में सबसे इंपॉर्टेंट रोल पता है कौन प्ले करता है? सबसे इंपॉर्टेंट रोल आपका एक बैक्टीरिया प्ले करता है जो कि है lactic acid bacteria. Lactic acid bacteria सिर्फ एक नहीं है, लैक्टिक एसिड एसिड बैक्टीरिया बहुत सारे हैं, पर हमको जो स्ट्रेन लेना है वो है लैक्टोबैसिलस, ठीक है। It is the one of the most popular strain of the bacteria, ठीक है। ये क्या करता है बच्चों, इसका काम होता है कि इस ग्लूकोज को, ठीक है, इस ग्लूकोज को कन्वर्ट करो लैक्टिक एसिड में। किसमें कन्वर्ट करो? लैक्टिक एसिड में, ठीक है। इसका काम ये होता है। तो डेयरी इंडस्ट्री में लैक्टोबैसिलस का एक बहुत ही पॉपुलर रोल होता है कि वो ग्लूकोज को तोड़कर क्या बनाता है आपका लैक्टिक एसिड। क्लियर हो गई इतनी बात, आगे बढ़ते हैं। तो पहली लाइन आई होप कि क्लियर हुई कि डेयरी इंडस्ट्री में हम लोग माइक्रोब्स, कौन से माइक्रोब का सबसे ज्यादा इस्तेमाल करते हैं? लैक्टोबैसिलस का। ये लैक्टोज को आ, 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 सॉरी, ठीक है, यहाँ पे लैक्टोज, ओ ओ ओ ओ मैं ग्लूकोज क्यों लिख रही थी, लैक्टोज को आपका कन्वर्ट करता है लैक्टिक एसिड में, इसीलिए लैक्टिक लैक्टोबैसिलस, लैक्टोज को, ठीक है, भूल गई थी, ओके, इंसान हूँ यार, इंसान को गलती हो जाती, ठीक है। तो ये लैक्टोज को किसमें कन्वर्ट करता है? लैक्टिक एसिड में। लैक्टिक एसिड जो होता है ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ये आपके जो मिल्क होता है उसके कोगुलेशन में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और ये लैक्टिक एसिड क्या करता है, ये मिल्क में जो प्रोटीन होता है केसीन, ठीक है, आप लोगों ने पढ़ा होगा आ, कि जो इन्फेंट्स होते हैं, ठीक है, बेसिकली जो इन्फेंट होते हैं उनमें, या सीधी बात करती हूँ काव्स के बारे में बात करते हैं हम लोग, वहां से हम लोग एक ऐसा प्रोटीन भी निकालते हैं जिसको कहते हैं रेनेट। रेनेट का काम होता है, वैसे रेनेट का काम होता है कोगुलेशन ऑफ मिल्क, ठीक है, और ये आपके काफ्स के जो है स्टमक से निकाला जाता है, ठीक है, उसको हम रेनेट टैबलेट कहते हैं क्योंकि ये काम करता है रेनिन जैसा है। और रेनिन क्या करता है, रेनिन मिल्क को curd बनाता है। अगर रेनिन मिल्क को curd बना रहा है तो वैसा ही काम कौन करता है, लैक्टिक एसिड। समझ में आ रही बात? रेनिन ह्यूमन स्टमक, बच्चे के स्टमक में, ध्यान से समझते जाना बच्चों जो बोल रही हूँ, आपके ह्यूमन के बच्चे के स्टमक में एक एंजाइम होता है जिसका नाम होता है रेनिन। रेनिन जो होता है ये आपके मिल्क प्रोटीन केसीन को तोड़कर कैल्शियम पैराकैसिनेट में कन्वर्ट कर देता है। रेनिन का काम क्या है बच्चों?
रेनिन जो होता है वो केसीन को तोड़कर कैल्शियम पैराकैसिनेट में कन्वर्ट कर देता है। ध्यान समझते जाना, कैल्शियम पैराकैसिनेट में कन्वर्ट कर देता है और इसे हम कहते हैं curd. क्या कहते हैं बच्चों? curd, ठीक है। कैल्शियम पैराकैसिनेट को क्या कहते हैं? curd. उसके बाद इसमें पेप्सिन एक्ट करता है और उसको सिंपल कर देता है। मतलब रेनिन नेचुरली क्या कर रहा है, ठीक है, बच्चों के स्टमक में रेनिन क्या कर रहा है, आपके केसीन को कैल्शियम पैराकैसिनेट में कन्वर्ट कर रहा है। ऐसा ही काम जो होता है वो होता है लैक्टोबैसिलस का। लैक्टोबैसिलस आपके मिल्क के लैक्टोज को तोड़कर उसे लैक्टिक एसिड में बदल देता है। जैसे ही लैक्टिक एसिड बनेगा वैसे ही ये केसीन नाम का जो प्रोटीन मिल्क में है वो कैल्शियम पैराकैसिनेट ये curd में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। सो यही मैंने आपको बता रही हूँ कि lactic acid bacteria lactobacillus lactose को लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट करता है। लैक्टिक एसिड जो होता है ये मिल्क को कोगुलेट करता है। कैसे कोगुलेट करेगा? केसीन को तोड़ेगा, कैल्शियम पैराकैसिनेट में कन्वर्ट करेगा। So milk is change into the curd, yoghurt and cheese, ठीक है। इसी प्रोसेस से जो मैंने अभी आपको बताई, इसी प्रोसेस से हम yoghurt भी बनाते हैं, buttermilk भी बनाते हैं, cheese भी बनाते हैं, curd भी बनाते हैं। क्लियर है? आगे बढ़े। नेक्स्ट is <clears throat> सबसे पहला one of the most popular dairy product आपके घरों में भी, बाजारों में भी सब यही होता है। और सबसे अच्छा जो होता है वो होता है आपका घर का दही। अब घर का दही क्यों अच्छा होता है ये अभी आपको पांच मिनट में पता चलेगा। घर का दही is the best दही, ठीक है। क्या करना है इसमें, हमको लेना है मिल्क, ठीक है। मिल्क को अच्छे से पाश्चराइज करना है। उसके बाद मिल्क को हम लोगों को 40 डिग्री या थोड़ा सा उससे कम लेके आना है, ठीक है। कभी भी ठंडे दूध में दही नहीं जमता और कभी भी बहुत ज़्यादा गर्म दूध में दही नहीं जमता। कारण क्या है कि बैक्टीरिया को ग्रो होने के लिए एक प्रॉपर टेम्परेचर चाहिए है, ठीक है। बहुत ज़्यादा टेम्परेचर दे दोगे तो बैक्टीरिया मर जाएगा और कम टेम्परेचर दोगे तो बैक्टीरिया एक्टिवेट ही नहीं हो पाएगा। तो करीब 30, 35, 40 तक का temperature is more than enough. उसको 40 डिग्री पे लाओ और फिर उसके बाद दही जमाना शुरू करो। कौन से बैक्टीरिया से जमता है? क्योंकि हम एसिड बना रहे हैं, दही खट्टा लगता है, तो उसको ऐसे याद रखो कि lactobacillus acidophilus. तो सबसे पहले हम किसी भी मिल्क से दही जमा सकते हैं, हम फैट फ्री मिल्क से दही जमा सकते हैं, फुल क्रीम मिल्क से दही जमा सकते हैं, किसी भी ब्रांड के दही मिल्क से दही जमा सकते हैं। सो ये जो आप सबसे पहले अपन को दूध बहुत अच्छे से पाश्चराइज करना है। पाश्चराइज करने के बाद उसको ठंडा करना है, करीब 30, 35, 40 डिग्री तक लेके आना है और उसके बाद उसमें इनोक्यूलम डालना है। इनोक्यूलम का मतलब ये है जिसको हम अपने घरों में कहते हैं दही का जाम, ठीक है। उसके बाद एक चम्मच दही लेना है और उसमें डालना है और उसको स्टिर करना है। स्टिर क्यों करना है? स्टिर इसलिए करना है ताकि जो बैक्टीरियल पॉपुलेशन है वो पूरे दूध में अच्छे से फैल जाए, ठीक है, और वहां पे पॉपुलेट करे। और वो क्या करेगी बच्चों, जैसे ही लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया या lactobacillus acidophilus पहुंचा, उसने क्या किया बच्चों, उसने मिल्क शुगर लैक्टोज को तोड़ा, लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट किया। जैसे ही लैक्टिक एसिड बनी उसने मिल्क प्रोटीन को तोड़ा जिसे कहते हैं केसीन, कैल्शियम पैराकैसिनेट बना और curd बन गया। ये जो प्रोसेस है ये नॉर्मली छोटे बच्चों के आपके स्टमक में भी होती है, इसलिए अगर कोई बच्चा उल्टी कर दे तो उसकी curd के फॉर्म में उल्टी निकलती है। यहीं अगर आप अपन उल्टी करेंगे दूध पी के तो नहीं निकलेगी, ठीक है, समझ में आई बात।
तो <clears throat> मैं आपको बता रही थी कि जो रेनिन होता है उसका काम बिल्कुल सेम टू सेम एग्जैक्टली जो होता है वो लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया की तरह ही होता है। जैसे लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया केसिन को कैल्शियम पैराकेसिनेट में कन्वर्ट करता है, वैसे ही आपका रेनिन जो एक एंजाइम है वो भी केसिन को कैल्शियम पैराकेसिनेट में कन्वर्ट करता है, ठीक है। तो बेसिकली प्रोटीन का ब्रेकडाउन होता है तो curd बनता है। ये समझ में आया? तो हम क्या कर रहे हैं, हमें क्या करना है, prepared in inoculating skimmed milk with lactobacillus acidophilus, उसमें इनोकुलम डालो, एक चम्मच दही डालो जिसको इनोकुलम कहते हैं। इनोकुलम जिसको आप यूज कर रहे हैं to prepare the curd, to prepare anything, inoculum जिसको हम डाल रहे हैं, और इनोकुलम बहुत छोटा होता है, ठीक है। मोर अच्छा, मिल्क जो होता है इट इज नॉट हेल्दी, ठीक है, मतलब हेल्दी तो बहुत है, पर अगर मैं कंपेयर करूं कि कौन ज्यादा हेल्दी है तो हेल्दी ज्यादा होता है आपका दही, ठीक है, मिल्क ज्यादा हेल्दी नहीं होता, मतलब मिल्क की तो कहना ही क्या है, मिल्क की जगह जो है egg and milk are the मतलब one of the complete food, ठीक है। पर अगर मैं बात करूं न्यूट्रिशियस वैल्यू किसकी कितनी ज़्यादा है, तो दही की न्यूट्रिशियस वैल्यू जो होती है वो ज़्यादा होती है। क्यों? क्योंकि दही में जो लैक्टोबैसिलस होता है ये विटामिन बी ट्वेल्व ऐड कर देता है। ये एनसीईआरटी की लाइन है और ये सवाल पूछा गया है। तो जो लैक्टोबैसिलस होता है वो दही में विटामिन बी ट्वेल्व ऐड कर देता है, और जिन लोगों को भी आ, सही से खाना नहीं पचता है, जिन लोगों का भी पेट खराब रहता है, स्टमक अपसेट रहता है, उनको दही खाना चाहिए। जितने भी अगर आप मान लो कि उल्टी हो रही है, दस्त लग रहे हैं, इसका मतलब ये कि जो आपके अच्छे अच्छे वाले माइक्रोबियल फ्लोरा हैं वो डिस्टर्ब हो गए हैं और जो खराब खराब वाले हैं वो आपकी बॉडी को अटैक कर रहे हैं। क्योंकि अगर आपकी बॉडी में अच्छे अच्छे वाले होते तो खराब खराब वाले को एंट्री नहीं देते, तो वो लड़ाई झगड़ा करके उन्हें भगा देते, ठीक है। पर आपकी बॉडी में इम्यूनिटी सप्रेस होने की वजह से आपके जो अच्छे अच्छे वाले बैक्टीरिया हैं वो मर गए और खराब खराब वाले ग्रो होने लगे, तो आपका पेट अपसेट हो गया। तो लोग कहते हैं दही खाओ, दही चावल खाओ, ठीक है, रोटी मत खाना, दही चावल खाओ, छाछ पियो, ठीक है। ये सब अगर हम पीते हैं तो बेसिकली हम अपने इंटेस्टाइन को क्या दे रहे हैं, लैक्टोबैसिलस, स्टमक को क्या दे रहे हैं, लैक्टोबैसिलस। तो ये अच्छे बैक्टीरिया होते हैं जो आपके ऑर्गन्स का पीएच बैलेंस करते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ दही से आपको विटामिन बी ट्वेल्व मिलता है। तो शाकाहारी बंधुओं, अगर आप शाकाहारी हो तो दही आपके लिए वरदान है, क्योंकि बहुत ही कम शाकाहारी चीजें ऐसी होती है जिसमें विटामिन बी ट्वेल्व मिलता है। विटामिन बी ट्वेल्व के तो बहुत ही अपने को परखच्चे उड़े रहते हैं। तो अगर हम चाहते हैं कि हमको अच्छे से विटामिन बी ट्वेल्व मिले तो दही हमारे डाइट में होना ही होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए, more nutritious than the milk as it contain a number of organic acid, मतलब दही में दूध से ज्यादा विटामिन होते हैं, ज्यादा ऑर्गेनिक एसिड्स होते हैं, जिसमें vitamin B twelve is one of the most important vitamin, ठीक है। लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया जो होता है, ध्यान से सुनना, लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया जो होता है इसका बहुत बड़ा एक काम होता है कि ये एक ऐसा काम करता है कि अगर मान लीजिए कोई इन्फेक्शियस एजेंट है ना, लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया, तो ये कुछ ऐसे केमिकल निकालने लगता है जिसकी वजह से आसपास के जितने भी बकवास बैक्टीरिया होते हैं जो इन्फेक्शन कॉज करने वाले होंगे वो उनको भी मार देता है। तो इसलिए ये आपकी हेल्दी, लोग कहते हैं ना शिल्पा शेट्टी जी ऐड करती ना, हेल्दी इंटेस्टाइन चाहिए तो yoghurt पीते जाइए, ना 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 बच्चों, क्योंकि वहां पर जो इंडस्ट्री में yoghurt बन रहा है, curd बन रहा है, उसमें लैक्टोबैसिलस का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है, उसमें रेनेट टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। रेनेट टैबलेट जो होती है इनका एक्शन जो है वो अल्टीमेटली सेम ही है, मतलब सेम टू सेम ही है। पर आपको मैं बता दूं कि जो रेनिन है वो कहां से आया, आपके ये आया आपके that enzyme जो ह्यूमन बीइंग में। साथ ही में जो छोटे काव्स होते हैं उनके भी स्टमक में रेनिन होता है, या तो उनसे रेनिन निकाल के रेनेट टैबलेट बना रहे हैं या तो केमिकल निकाल रहे हैं। तो अल्टीमेटली केमिकल को मिलाकर अगर आपका दही curd कर आपका कर्डलिंग किया गया है तो वो आपके लिए उतना हेल्दी नहीं है। तो घर पे दही जमाओ, घर पे दही जमाओ, फिर उसको पी जाओ, क्या क्या मिलता जाएगा, विटामिन बी ट्वेल्व, बहुत सारे ऑर्गेनिक एसिड्स, और साथ ही साथ जो आपके स्टमक को डिप्रेस करते हैं बैक्टीरिया उनको भी लैक्टिक एसिड मार देता है, ठीक है। समझ में आ गई बात। तो इस तरीके से दही खाने से आपका इंटेस्टाइन हमेशा या डाइजेस्टिव ट्रैक्ट स्वस्थ रहता है, ठीक है। curd समझ में आया आपको, डन हुआ इतना बात, ठीक है। सो curd में आपको थोड़ा एक रिएक्शन एक बार लर्न कर लो, ठीक है। लैक्टोज को लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट किया, ठीक है, कौन कन्वर्ट किया, लैक्टोबैसिलस। डन हुआ, बोलो बोलो। अब ये लैक्टिक एसिड जो है ये किस पर एक्ट करेगा, केसीन प्रोटीन पे, ठीक है। केसीन क्या है, प्रोटीन है, और इस केसीन को कन्वर्ट किया जाएगा कैल्शियम पैराकेसीनेट। कैल्शियम पैराकेसिनेट क्या है बच्चों, कैल्शियम पैराकेसिनेट है curd. डन। तो ये रिएक्शन होती है आपकी क्या बनाने के लिए बच्चों जी, ये रिएक्शन होती है मैम curd बनाने के लिए, और ये ज्यादा हेल्दी होता है as compare to milk. Clear, ठीक है। ये मिल्क शुगर है, मिल्क शुगर, ठीक। आगे बढ़े हम लोग, डन। अब अगला जो dairy products है दही के बाद वो है yoghurt. yoghurt जो है सेम दही जैसा ही है, ठीक है, बस फर्क ये होता है कि थोड़ा सा क्रीमी ज्यादा होता है। और yoghurt बनाने के लिए हम लैक्टोबैसिलस के अलावा जो है लैक्टोबैसिलस की दूसरी स्पीशीज भी इस्तेमाल करते हैं, दूसरे बैक्टीरिया भी, जैसे कि तो ये है स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलस एंड लैक्टोबैसिलस बुल्गारिकस, ठीक है। तो बेसिकली इसको याद नहीं भी करोगे तो भी चलेगा। yoghurt और दही में टेम्परेचर का डिफरेंस होता है, ठीक है। नॉर्मली 35 से 40 हम लेते हैं, आपका 40 डिग्री लेते हैं curd के लिए, और 45 50 तक लेते हैं अपन लोग। मतलब उतने गर्म दूध में अगर आप इनोकुलम मिला रहे हो, ज़्यादा गर्म दूध में इनोकुलम मिलाओगे तो yoghurt बनेगा, और कम दूध कम टेम्परेचर पे मिलाओगे तो curd बनेगा। curd जो होता है वो ज़्यादा फिम होता है, मतलब ज़्यादा कड़क होता है, yoghurt थोड़ा क्रीमी होता है, ठीक है, पर है दोनों एक ही चीज़। तो उसमें हमने lactobacillus acidophilus इस्तेमाल किया था और इसमें हम स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलस ये लैक्टोबैसिलस बुल्गारिकस इस्तेमाल करेंगे। इस्तेमाल क्या करेंगे बच्चों, ये तो नेचुरल होता है, ठीक है, हम घर किसी के घर से लेके आए इनोकुलम, जिसको हम दही का जाम कहते हैं, yoghurt का जाम कहते हैं, तो उसको लेकर आए तो हमको थोड़ी पता है कि उसमें कौन सा बैक्टीरिया, पर आज से आपको पता होना चाहिए कि अगर हम दही जमा रहे हैं तो lactobacillus acidophilus, और अगर हम yoghurt बना रहे हैं तो स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलस और लैक्टोबैसिलस बल्गेरिकस। डन है बच्चों, आगे बढ़े। अब हम बात करते हैं buttermilk. buttermilk क्या है? buttermilk कुछ नहीं है यार, दही को फेंट दो तो जो पानी निकलता है, पानी जैसा पूरा चर्न कर लो आपके दही को, तो buttermilk बनता है। ठीक है, buttermilk क्या है? ये है आपका एसिड, एसिडी, एसिड्यूलेटेड मिल्क। ठीक है, कैसे बनता है इसको मैं कुछ नहीं करना है, इसमें सेम स्ट्रेप्टोकोकस cremoris और lactobacillus acidophilus, मतलब पहले दही जमाओ, उसके बाद मिक्सी में डालो और पीस दो, तो क्या होता है ये एक ऐसे, देखो ध्यान से, पीस दो, पर पीसने में समझो बात को, पीसने में मिलेगा ऊपर मक्खन, मक्खन निकाल लो, ठीक है, और जो पानी बचा मठा कहते हैं जिसे, उसे पी लो। समझ में आई बात? मैम हमारे घर में तो मलाई से निकाला जाता है मठा, चलो आओ भी देखते हैं। भैया जी जो मलाई निकाल रहे हो आप, ठीक है, जैसे कि आपकी मम्मी क्या करती हैं कि जब दूध गर्म करती हैं तो ऊपर जो मोटी मलाई पड़ती है उसको निकाल के रख लेती हैं, उसके बाद एक महीने के बाद वो क्या करती हैं, उसको मिक्सी में डालकर फेंटती हैं, तो जो ऊपर होता है फैट जो होता है, मिल्क का जो फैट होता है वो ऊपर आ जाता है। ठीक है, मिल्क का जो फैट होता है ऊपर आ जाता है, उसको निकाल लेते हैं और अपन घी बना लेते हैं। नीचे जो क्लैरिफाइड एसिड्यूलेटेड मिल्क बचा वो है आपका buttermilk. ठीक है, समझ में आई बात। अब हम लोग ये बात करते हैं, जब हम लोग आपके मलाई को जब हम ऊपर रखते हैं, ठीक है, जब हम मलाई को ऊपर रखते हैं तो मलाई वाइट रहती है, पर जैसे जैसे मलाई का टाइम फ्रिज में बढ़ता जाता है आपके मलाई का कलर जो होता है वो येलो होता जाता है। कारण क्या है? क्योंकि उस मलाई में बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो होना शुरू हो गए हैं और ये धीरे धीरे मलाई को क्या करते हैं, फर्मेंट करते हैं। ठीक है, समझ में आई बात। मलाई में क्या है बच्चों? मलाई में लैक्टोज शुगर है, केसिन प्रोटीन है, लैक्टोज शुगर है, केसिन प्रोटीन है और बहुत सारा फैट है। ठीक है, मिल्क में फैट होता ही है। तो उसके बाद ये क्या करेंगे, धीरे धीरे वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म उस मलाई को सड़ाते जाएंगे और साथ ही साथ उसमें क्या ऐड करते जाएंगे, लैक्टिक एसिड, जिससे आपका खट्टापन आता जाएगा। जिस दिन भी, जिस दिन भी आपने उस मलाई को चर्न किया तो आपको दो चीजें मिलेंगी, एक क्लैरिफाइड पानी मिलेगा जिसको buttermilk कहते हैं और वो खट्टा होगा। क्या होगा बच्चों? खट्टा होगा, क्योंकि इतने दिनों में उसमें बहुत सारे लैक्टिक एसिड ग्रो हो गए थे। ज्यादा लैक्टिक एसिड ग्रो नहीं हो इसलिए मम्मियां उसको फ्रिज में रख देती हैं। ठीक है, और मलाई भी खट्टी होगी पर पकने के बाद सारे लैक्टिक एसिड मर गए, लैक्टिक एसिड जो है खत्म हो गया, डीनेचर हो गया गर्म होने के बाद, इसलिए घी जो है खट्टा नहीं लग रहा है, जबकि buttermilk हमको खट्टा लगता है। इवन buttermilk को गर्म कर देंगे तो खट्टापन उतना नहीं रहेगा जितना पहले था। समझ आ गई बात? डन है इतनी बात। तो ये आपको क्लियर हुआ कि हम डेयरी में जो अपने घर पे microbes का इस्तेमाल करके बनाते हैं उसमें सबसे पहला है curd, lactobacillus acidophilus, उसके बाद दूसरा हमने पढ़ा yoghurt, streptococcus and lactobacillus bulgaricus, और थर्ड हम पढ़ रहे हैं buttermilk, streptococcus and lactobacillus acidophilus. आपको स्पीशीज नहीं भी याद रहेगी तो भी चलेगा। आगे बढ़े, नेक्स्ट जो है वो है cheese, cheese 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 cheese, ठीक है। Very popular form, very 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 popular form, ठीक है। मतलब cheese दो वर्ल्ड वाइड लोगों की इतनी फेमस, मतलब फेवरेट चीज़ है, मतलब even I like cheese too. मैं बस ये देख रही हूँ, look at this, we have different kinds of cheese बच्चों, we have different kind of cheese. और अगर मैं cheese की बात करती हूँ तो cheese एक इमोशन है बच्चों लोगों का, ठीक है। So I think we have done with the dairy. Dairy का पहला प्रोडक्ट हमने curd समझ लिया, buttermilk समझ लिया और आपको वो समझ लिया yoghurt, ठीक है। नाउ अब हम आते हैं cheese के बारे में। cheese एक इमोशन है लोगों का, ठीक है। लोग सालों तक cheese को एज्ड करते हैं और फिर मार्केट में लाते हैं। cheese बहुत एक्सपेंसिव और बहुत चीप दोनों हो सकती है। अलग-अलग प्रकार की cheese होती हैं, पर अगर मैं cheese को टेस्ट करने की बात करूं कि मुझे एक अच्छे cheese का पता कैसे चलेगा कि एक अच्छा cheese है, तो सबसे पहले उसका टेक्सचर देखना चाहिए, ठीक है। उसका टेक्सचर कैसा है, फिर उसके बाद एरोमा देखना चाहिए, वो सुगंधित कैसा है, और उसका टेस्ट देखना चाहिए। अगर हमें किसी भी चीज़ को पता लगाना है कि ये कैसा चीज़ है, इसकी क्वालिटी कैसी है, तो सबसे पहले we have to look after the texture, then we have to look after the aroma, then we have to look after the taste. ये तीनों चीज़ों से cheese की क्या पता चलती है बच्चों? क्वालिटी। क्या पता चलती है? इन तीनों चीज़ों से हमको cheese की क्वालिटी पता चलती है। डन है, क्लियर हो गई इतनी बात। नाउ अब अलग-अलग प्रकार की cheese होती है on the basis of water content. एक cheese ऐसा होता है जो कि बिल्कुल ही लिक्विड जैसा दिखाई देगा, जैसे कि पनीर, पनीर इतना सॉलिड नहीं होता है। फिर एक होता है सेमी सॉलिड, एक होता है सॉलिड cheese. तो वाटर कंटेंट की डिपेंडेंसी पे cheese जो होता है वो अलग-अलग प्रकार का हो सकता है। क्लियर है बात? जिस चीज में जितना ज्यादा पानी रहेगा, ध्यान से सुनो मेरी बात क्या बोल रही हूँ, जिस चीज में जितना ज्यादा पानी रहेगा उसका शेल्फ लाइफ टाइम उतना कम होगा। What is shelf life time मेरे प्यारे बच्चों? मेरा शेल्फ लाइफ टाइम है 100 साल, बहुत ज्यादा कि बोल दिया क्या, चलो मान लो 70 साल। ये मैंने माना कि शिप्रा मैम की जो मृत्यु है वो 70 साल के बाद हो जानी चाहिए। अभी एक आध दिन ऊपर नीचे हो सकती है, पर अगर मेरे पास पानी का कंटेंट ज़्यादा होगा तो जल्दी हो जाएगी। तो पानी जो है, मॉइस्चर जो है, वो हमेशा चीज़ों को सड़ाने का काम करता है। जब हम सफ़र में जाते हैं तो हमेशा, ये मेरे बहुत पॉपुलर प्रोफेसर का जो है वो एग्जाम्पल है, वो इस दुनिया में नहीं है, बट सोचो मेरे को मतलब, अ, बहुत I get emotional कि उनका एग्जाम्पल याद आ गया। तो उन्होंने हमको एक दिन पढ़ाया कि जब भी हम लोग, मतलब जब हम सफ़र में जाते हैं तो हम कौन सी सब्ज़ी ले जाना ज़्यादा प्रेफर करते हैं, सूखे आलू की सब्ज़ी या गीले आलू की सब्ज़ी? आप बोलोगे मैम सूखे आलू की सब्ज़ी, गीले आलू क्यों नहीं ले जाते? क्योंकि जब जिस जगह पर मॉइस्चर ज़्यादा रहता है उस जगह पर हमेशा microbes की ग्रोथ ज़्यादा होती है। ये बात आपको पता होनी चाहिए। जो ड्राई जगह होती है, जो ड्राई सरफेस होते हैं, वहाँ पर microbes की ग्रोथ, ग्रोथ उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं होती या नहीं होती है, ठीक है। तो जिस चीज़ में जितना ज़्यादा पानी होगा उसको उतना जल्दी आपको यूज़ करना पड़ेगा। क्लियर है? तो चीज़ एक इमोशन है, चीज़ को पहचानने के लिए उसका टेस्ट क्या है, एरोमा क्या है, टेक्सचर क्या है, ये सब देखते हैं। अलग अलग प्रकार की cheese है हमारे पास, ठीक है। सबसे जो पॉपुलर cheese है वो है स्विस cheese. जो टॉम एंड जेरी में जो cheese बड़े बड़े छेद वाला खाता है जेरी, वो एक्चुअली स्विस cheese होती है। इतने प्रकार के cheese होते हैं। ज़्यादातर हम घर पे मोज़रेला cheese को इस्तेमाल करते हैं और कौन सा रॉकफोर्ट cheese को इस्तेमाल करते हैं, पार्मेजान भी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। तो अलग अलग प्रकार के cheese होते हैं, अलग अलग प्रकार के, वो देखो बड़े बड़े छेद वाला, this is the Swiss cheese. तो अलग अलग प्रकार के cheese होते हैं और हर, ज़रूरी नहीं कि हर cheese का कलर एक जैसा हो, cheese के कलर भी अलग अलग होते हैं, ठीक है। जैसे कि गौडा cheese देखो ऊपर से रेड होता है। तो बेसिकली cheese का कलर, टेक्सचर, टेस्ट, ये सब डिपेंड करता है कि उसको बनाने के लिए आप कौन सा कल्चर यूज कर रहे हैं, मतलब कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म यूज कर रहे हैं, ठीक है। सो राइपेंड cheese, राइपेंड का मतलब होता है mature cheese is prepared from the unripened cheese by the first dipping. आ आ आ ये भी शुरुआत नहीं है, शुरुआत ये नहीं है, ठीक है। चलिए कहाँ गया, okay, so let's start with the cheese. Okay, cheese is one of the oldest milk product, ठीक है। cheese बहुत ज़्यादा पुराना मिल्क प्रोडक्ट है, ठीक है। और जैसे आप पनीर बनाते हो तो पनीर में आप क्या डालते हो, नींबू डालते हो, दूध फट जाता है, दूध का पानी निकाल लेते हो और उसको क्या कर देते हो, जमा लेते हो, काट लेते हो। ये कॉटेज cheese है, उसमें आप microbes का इस्तेमाल नहीं किए, आपने दूध को फाड़ने के लिए एक एसिड का इस्तेमाल किया। यहाँ पर हम एसिड जो है को बना, मतलब दूध को फाड़ने के लिए हम किसी एसिड का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, ठीक है, पर इनडायरेक्टली वही कर रहे हैं, मतलब हम किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ऐड कर रहे हैं और वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस कर रहा है एसिड, और वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की वजह से ही जो है आपका दूध फट रहा है और फिर बाद में टैबलेट ऐड करते हैं ताकि और सॉलिडिफिकेशन हो सके। तो हर बार जब भी हम पनीर बनाते हैं तो टेस्ट एक ही होता है क्योंकि हम दूध को फाड़ने के लिए लेमन का इस्तेमाल कर रहे हैं। पर अगर हम जैसे जैसे microbes का चेंज करते जाएंगे तो अलग अलग microbes अलग अलग तरीके से एसिड प्रोड्यूस करेगा और साथ ही साथ वो माइक्रोब उस चीज़ में फ्लेवर्स भी ऐड करेगा। जैसा कि आपने curd में पढ़ा, मैंने आपको बताया कि जो curd होता है it is much more healthier than milk. कैसे हुआ बच्चों? क्योंकि curd जो होता है वो दूध में विटामिन बी ट्वेल्व ऐड करता है, बहुत सारे एसिड ऐड करता है, एसिड का मतलब बहुत सारे न्यूट्रिएंट ऐड करता है, तो curd जो होता है ज़्यादा टेस्टी हो जाता है, खट्टा हो जाता है, मज़ेदार हो जाता है। cheese के साथ भी ऐसा ही है, आप कौन सी चीज़ बनाने के लिए कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म इस्तेमाल कर रहे हैं ये आप पर निर्भर करता है। अलग अलग चीज़ के लिए हम अलग अलग प्रकार का माइक्रो ऑर्गेनिज्म इस्तेमाल करते हैं और वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म उस मिल्क में बहुत सारे फ्लेवर्स ऐड कर देता है, इसलिए हर चीज़ का जो टेस्ट होता है वो अलग होता है, ठीक है। और वही माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वो अलग अलग जो है कलर भी प्रोड्यूस करता है, ठीक है। समझ में आ रही बात? जैसे कि आपका स्विस cheese जो है वो एक बैक्टीरिया से बनता है और हर चीज़ बैक्टीरिया हर से बने ज़रूरी नहीं, बहुत cheese जो होते हैं जो है फंगस से बनते हैं, जैसे रॉकफोर्ट cheese जो penicillium roqueforti से बनता है, जो उसमें कलर भी ऐड करता है, फंगस ग्रो होता है उसमें उसके अंदर, और वो फंगस उस चीज़ के अंदर ग्रो होके हो होके हो होके उसमें फ्लेवर और कलर दोनों ऐड करवाता है, ठीक है।
समझ में आई बात? यही मैं आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ कि फंगस जो होते हैं दे आर वेरी कलरफुल, और वही कलर वो इस चीज को भी दे देते हैं, and they are good for health. Okay, ये आपके गट माइक्रोबियल फ्लोरा को मेंटेन करते हैं। Cheese is very good for health, ठीक है। It is one of the oldest milk product prepared with the help of microbes, ठीक है। तो पनीर और नॉर्मल cheese, cheese और पनीर में क्या अंतर है? पनीर भी cheese ही है, बस वो कॉटेज cheese है, उसको हमने जानबूझ के फाड़ा है, इसको हमने माइक्रोब से फड़वाया है, ठीक है। The curd is separated from the liquid part. कैसे किया हम लोगों ने? हमें कुछ नहीं करना है, हमें पहले दूध लाना है, ठीक है। उसके बाद दूध को क्या करना है? पाश्चराइज करना, अच्छे से दूध को उबालना है, ठीक है। उसके बाद हमें उसमें कल्चर ऐड करना है, इनोक्यूलम जिसे आप कहते हैं। और ये इनोक्यूलम क्या होना चाहिए बच्चों? किसी बैक्टीरिया का होना चाहिए, ठीक है। हमने एक चीज़ बनाया था, उसका एक सैंपल लेके उसमें ऐड कर दिया हमने, ठीक है। उसके बाद दूध क्या होगा बच्चों? दूध क्या होगा? फटना शुरू हो जाएगा। और आगे की कहानी है वो देखिए अब। चलो अब हमको क्या करना है, सबसे पहले हम लोगों ने बैक्टीरिया का कल्चर डाला, जिसका भी आपको फंगस से बनाना, फंगस का डाल लो। उसके बाद क्या होगा बच्चों, ये लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस करेगा। लैक्टिक एसिड जैसे प्रोड्यूस करेगा, फिर उसके बाद अपन को क्या करना है, उसके बाद अपन को <clears throat> मस्त दूध को फाड़ लेना है। उसके बाद हमें क्या करना है, curd, curd को निकाल लेना है, जो उसका थिकन वाला पार्ट है उसको निकाल लो। और जो आपका वे बचा, जो नीचे लिक्विड बचता है उसको कहते हैं वे। और whey is very very important, क्योंकि वे में जब हम लोग पूरा cheese निकाल लेते हैं, जो ऊपर निकालते हैं, फिर उसके बाद उसको हम कपड़े में मतलब <clears throat> किसी भी अच्छी जगह पे दबा देते हैं ताकि पूरा पानी निकल जाए। फिर उसके बाद जो वे रहता है ना, जो वे पानी बचा हुआ रहता है, उसमें नमक डालते हैं और उसको फिर गर्म करते हैं। उसके बाद जो अपन थिकन cheese है उसको मिलाते हैं उस वे में, ठीक है, ताकि फ्लेवर ऐड हो सके, ठीक है। खैर आगे की बात हम समझते हैं क्या है। सो, जो है आपका जो cheese होता है वो वाटर कंटेंट बहुत मैटर करता है। जैसे सॉफ्ट cheese, ठीक है, paneer is a soft cheese, इसमें seven fifty to eighty percent water होगा, इसको जल्दी यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। सेमी हार्ड cheese, ठीक है, जैसे कि आपका रॉकफोर्ट cheese जो है वो एक सेमी हार्ड cheese है, ठीक है, 45% ऑफ वाटर होता है। और हार्ड cheese ठीक है, मोर देन होगा, more than 40% of water, ठीक है, मोर होगा, लेस नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है। हार्ड cheese में more than 40% water, semi hard में 40 टू 45% वाटर, और सॉफ्ट में, सॉफ्ट में अच्छा less than, sorry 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 बच्चों, लेस देन है ना, हार्ड है तो पानी कम होगा, so less than 40% water होगा हार्ड में, आपका 45% होगा सेमी हार्ड में, और सॉफ्ट होगा ज्यादा, बहुत ज्यादा पानी में, 50 टू 80%। आगे बढ़े ना, cheese जो है सबसे पहले हमने करना क्या है, <clears throat> सबसे पहले हमने करना है आपका, ये देखो इसने लिया दूध लिया, इसमें वो दो चीज़ों से फाड़ेगा दूध, ठीक है। कैसे फाड़ा, सबसे पहले उसने लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया डाला, दूध फट गया, curd मिला, curd को हमने छाना, ठीक है, और उसके साथ साथ उसके साथ साथ हम रेनिन भी डाल देंगे। क्या डाल देंगे, रेनिन। रेनिन किस फॉर्म में उस दूध में डाली जाएगी, रेनिन डाली जाएगी रेनेट के फॉर्म में। किस फॉर्म में बच्चों, रेनेट के फॉर्म में डाली जाएगी। रेनेट के टैबलेट्स आते हैं, ठीक है, ओके। और उसके बाद, उसके बाद क्या किया जाएगा, उसको फिर अपन पानी निकालेंगे और प्रिपेयर करेंगे। अगर हम घर पे cheese बना रहे हैं तो कैसे बनाते हैं, आपकी मम्मी लेमन जूस डालती हैं, फिर curd निकाल लेती हैं, उससे पानी निकालती हैं और फिर पनीर बन जाता है, ठीक है। समझ में आई बात? तो देखो आपने क्या किया कि रॉ cheese को करना है कैसा है कि बस कुछ नहीं करना है, curd बनाया आपने लेमन जूस मिला के, फिर उसके बाद जो है हमको क्या करना है, उसको हीट करिए, लेमन हीट करते जाइए, हीट करते जाइए, करते जाइए, आपका दूध थक्का बनता जाएगा, बनता जाएगा, बनता जाएगा। और फिर ये जो आपके क्लॉट दिखाई, क्लॉट बोल रही हूँ, जो आपके curd दिखाई दे रहा है, इसको बाहर निकाल लो, ठीक है। उसके बाद हमको अगर पानी भाई निकालते हैं तो पानी आ जाता है, तो उसके बाद उसको कपड़े में हैंग कर दीजिए और आपको cheese मिल जाएगा, ठीक है। डन है इतनी बात, ठीक। अब आपको एक और चीज बताती हूँ क्या होता है, ध्यान से सुनो। सबसे पहले अगर मैं cheese की बात करूं तो मैं यहाँ से शुरू करती हूँ, ठीक है। देखो ध्यान से बच्चों, है ना, यहाँ पर आपको एक सीक्वेंस बता देती हूँ ताकि और आपको क्लियर हो जाए। सबसे पहले मिल्क लिया, ठीक है, मिल्क में हमने ऐड किया लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया, ठीक है। मिल्क में लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया होगा तो क्या बनेगा बच्चों बताओ? मिल्क में लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया बनेगा तो milk is converted into the curd, क्योंकि इसमें क्या ऐड हो, ऐड हो गया, लैक्टिक एसिड, curd ऐड हो गया, ठीक है। उसके बाद इसको पहले अपन को वार्म मतलब वो करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, गरम, ठीक है। इसको हमको अभी क्या करना पड़ेगा, वार्म, गरम गरम करोगे तो curd बन जाएगा। फिर हमको क्या करना है, curd निकाल लेना है और वे को बाहर कर देना, वे को रखो क्योंकि अभी काम आएगा वो, ठीक है। तो इससे अपन को क्या रिमूव कर देना है, वे, <coughs> ठीक है, क्या रिमूव कर देना है बच्चों, वे, वे होता है पानी, ठीक है। अब आपको ये समझा रही थी मैं, <coughs> ये बन गया है curd, ठीक है। curd को अब हम इससे क्या निकाल रहे, निकालने वाले हैं, पानी। पानी बाहर निकालो, पानी बाहर निकालोगे तो cheese बन जाएगा। क्या बन जाएगा, cheese. और ये cheese जो है ये है अनराइपेंड cheese, ठीक है। ये cheese कैसा है बच्चों, it is a unripened cheese. Unripened cheese का मतलब क्या हो गया कि अभी ये राइप्ड नहीं है, और इसी को हम पनीर भी कहते हैं, इसको अपन ऐसे ही यूज कर लेते हैं, ठीक है, डन है। अब इसी चीज में हमने ऐड करना है रेनेट टैबलेट। क्या ऐड करना है, रेनेट टैबलेट, जिससे उस चीज में हार्डनेस आए और, और जो है कोगुलेशन और अच्छा हो। बहुत सारी चीज में यहीं पर हम रेनेट भी ऐड कर देते हैं, बहुत सारी चीज में, ठीक है। उसके बाद क्या ऐड करना है, उसके बाद कुछ नहीं ऐड करना है। इस चीज को जिसमें हमने रेनेट ऐड किया, मान लो यहाँ पे नहीं भी ऐड किया, स्टार्टिंग में ही आपने रेनेट ऐड कर लिया था तो भी कोई टेंशन नहीं, ठीक है। उसके बाद इस चीज को हमें बॉईल करना है, ठीक है। बॉईल किस में करना है पता है तुम्हें, बॉईल करना है वे में। वे क्या है, वे में आपको यहाँ पर वे यहाँ लेके आओ और वे में हमें क्या मिलाना है बच्चों, सॉल्ट। वे में क्या मिलाना है, सॉल्ट। और फिर उसके बाद cheese को, फिर cheese निकालो बाहर, ठीक है, cheese निकालो, उसके बाद उसे खींचो, खींचो, फिर उसे बॉईल करो, ठीक है, बॉईल करो, ठीक है, फिर उसे खींचो, ठीक है, उसे क्या करो बच्चों, खींचो, ठीक है। और जब आप बॉईल कर रहे हो तो यहीं पर आप फ्लेवर भी ऐड कर सकते हो। क्लियर है बच्चों? तो क्या करते हैं, ध्यान से समझना, cheese बनाने के लिए बेस्ट प्रोसेस क्या होता है, देखो ध्यान से। तो अगर मैं एक फ्लो चार्ट की बात करूं कि cheese हम कैसे बनाएंगे, आइए वो देखो। बच्चों एक और चीज बता दूं कि घर पे भी हम cheese बना सकते हैं, पता तुम्हें, पनीर नहीं cheese, देखो कैसे बनाना, तुम सीखना, आज cheese बनाना सिखाती हूँ तुम्हें। देखो सबसे पहले आप दूध को फाड़ लो, ठीक, फाड़ लिया, ओके, नमक लेमन डाल के फाड़ लो, उसका curd वाला पार्ट निकाल लो। अभी वे मत फेंकना, cheese कैसे बनाते अपन। फिर उसके बाद जो आपको मिला है, आपको जो थक्का curd मिला है उसको हैंग कर दो, हैंगिंग हैंग हंग curd बना दो, पूरा मॉइस्चर उसका निकाल दो, ठीक है। उसके बाद उसको थोड़ा फोल्ड करो, ऐसे ऐसे हाथ से थोड़ा मसलो। उसके बाद उस जो आपने वो निकाला है दैट वे, वे में हल्का सा नमक डालो, ठीक है। और नमक डालने के बाद उस वे को उबालना मत, वे को वार्म करना, मतलब ऐसे लगना 40-50 डिग्री सेंटीग्रेड पे लाना, बॉयल मत करना। और उसके बाद जो आपने वो बनाया ना, जो curd है, उसको उसमें डालो, थोड़ा हिलाओ 2-3 बार, उसके बाद curd को वापस निकालो, फिर फोल्ड करो उसको, फिर डालो उसमें curd, फिर उसके बाद 2-3 बार हिलाओ, वे में डालो, गरम गरम वे में, उसके बाद फिर निकालो, फोल्ड करो। ये 2-3 बार करने के बाद आपने देखना है कि जो आपका curd है वो एकदम सॉलिड हो रखा है और खिंचने लगा है, और जब आप उसको टेस्ट करोगे तो उसमें फ्लेवर भी आ जाएगा। अब आपके मन में ये सवाल आना चाहिए कि मैडम उसको वे में क्यों ऐड किया, जो आपका वो बचा था वे, इसलिए ऐड किया कि नमक डालने से उसमें फ्लेवर आ जाता है, और नमक से चीज़ ख़राब भी नहीं होता और फ्लेवर भी थोड़ा नमकीन, कोई भी चीज़ बिना नमकीन नहीं हो सकता, तो फ्लेवर, फ्लेवर जो है वो आ जाता है। और ब्राइनिंग करने से चीज़ में जो है थोड़ा सा खिंचाव आता है और चीज़ और हार्ड होता है, ठीक है, इसको हम ब्राइनिंग कहते हैं। ओके, चलिए तो अब आपको मैं थोड़ा सा एक फ्लो चार्ट दिखा दूं जिसमें चीज़ का प्रोसेस बनाने का प्रोसेस दिया हुआ है, ठीक है। तो या तो वैसे ज़्यादातर लोग रेनेट पहली बार में ही ऐड कर देते हैं। सबसे पहले क्या लो, दूध ले लो, ठीक है। सबसे पहले मैं बच्चों जी ये देखो यहाँ पे फ्लो चार्ट लगाया है मैंने। सबसे पहले आप दूध ले लो, ठीक है। दूध के बाद उसे दूध छनवा लो ताकि गंदगी निकल जाए। उसके बाद 72 डिग्री सेंटीग्रेड तक मतलब उसको उबालो, बढ़िया पाश्चराइज करो। उसके बाद उसको करीब 30 से 40 डिग्री में कूल करो, ठंडा करो, ठीक है। मतलब 30 से 40 डिग्री आ जाए, पहले वो 100 डिग्री के आसपास था, वो 40 डिग्री पे आ जाए। जैसे ही वो आएगा उसमें स्टार्टर कल्चर ऐड करो। कल्चर में आपको बताऊंगी कौन सा ऐड करना है, कौन सी चीज़ के लिए कौन सा कल्चर, ठीक है। और साथ ही साथ रेनेट को भी ऐड करो। कल्चर जो है वो चीज़ में क्या बनाएगा, लैक्टिक एसिड बनवाएगा और उसको क्लॉट भी करवाएगा, कर्डल भी करवाएगा, और रेनेट तो सिर्फ कर्डलिंग के लिए, ठीक है, सॉलिड करता है। उसके बाद 50-60 मिनट के लिए छोड़ दो। आप देखोगे कि कुछ समय के बाद पानी अलग हो जाएगा और कॉगुलेट अलग हो जाएगा। फिर उसके बाद क्या करो, उस कॉगुलेट को निकालो, एक अलग मोल्ड में ट्रांसफर करो। उसके बाद उसके ऊपर कोई भारी चीज रख दो, ठीक है, और पूरा पानी उसका निकल जाने दो। और कितने देर तक के लिए रखना, 24 घंटे तक। उसके बाद उसमें जो है या तो हम ऊपर से ही ड्राई सॉल्टिंग होती है, सॉल्टिंग बहुत इंपॉर्टेंट है चीज में, ताकि दूसरे बैक्टीरिया वायरस, वायरस मतलब फंगस ना उगे, ठीक है। उसके बाद उसकी ब्राइनिंग की जाती है। ब्राइनिंग समझे आप कि वो जो चीज़ बना हुआ है आपको, उसको गर्म ब्राइन में जाके हल्का सा, ठीक है, मतलब बहुत सारे लोग गर्म करते हैं और बहुत सारे लोग ब्राइन में डाल के छोड़ देते हैं, 15 दिन तक छुड़ा रहता है उसी में। क्यों होता है? ताकि उसमें सॉल्ट का फ्लेवर आ सके। तो बहुत सारे लोग 16 से 18 डिग्री तक उसको 15 से 16 दिन तक रख देते हैं। बहुत सारे लोग घर पे बनाने वाले जो गर्म करने वाला भी मेथड अप्लाई करते हैं, और फिर उसको निकालते हैं, उसको थोड़े पैक करते हैं और स्टोर करके रख लेते हैं। तो brining is very much important for the long term storage, ठीक है। तो ये होता है चीज फॉर्मेशन, ठीक है। आगे बढ़े। अब मैंने आपको बताया कि गर्म दूध में जब आप कल्चर डालते हो तो ये डिपेंड करता है कि आप कौन सा चीज बना रहे हो, ठीक है। जैसे कि जैसे कि मान लो कि पापा जी स्विट्जरलैंड जाके शर्मा गए, आहा हा, ये क्या बोला मैंने? पापा जी, पापा जी स्विट्जरलैंड जाकर, स्विट्जरलैंड जाकर शर्मा गए, जाकर शर्मा, शर्मा गए। ये क्यों बताया मैंने, अब आपको समझाती हूँ। पूरे वर्ल्ड में one of the most popular cheese is this, which is the, um, क्या कहते हैं इसको, बहुत ही पॉपुलर, मतलब बहुत ही कॉमन चीज़ है, which is called as Swiss cheese. ठीक है, स्विस cheese जो होती है इसका बहुत लार्ज स्केल प्रोडक्शन होता है और इसमें बहुत बड़े-बड़े बबल्स होते हैं। क्या होते हैं? बहुत बड़े-बड़े बबल होते हैं। अब एक और चीज़ मैं आपको बताती हूँ क्यों बबल होते हैं। लॉन्ग टर्म स्टोरेज जब हम च-, जो है cheese का करते हैं तो आपने देखा कि उसके अंदर बहुत सारे बैक्टीरिया हैं और ये बैक्टीरिया उस cheese का धीरे-धीरे क्या सड़ाते जा रहे हैं बच्चों, लैक्टोज। उस cheese में क्या है बच्चों, लैक्टोज है। लैक्टोज को वो धीरे-धीरे फर्मेंट करते जा रहे हैं। जिस दिन हम cheese रखेंगे उस दिन उसमें छेद नहीं होगा, पर हम कुछ समय के बाद जब दो चार महीने बाद निकालेंगे तो उसमें बड़े-बड़े छेद हो-, छेद होते हैं। तो जो स्विस cheese होती है उसमें बहुत बड़े-बड़े छेद होते हैं। और जो बैक्टीरिया, बहुत सारे cheese फंगस से बनते हैं, बहुत सारे बैक्टीरिया से बनते हैं। तो पापा से याद रखना है बच्चों जी आपको क्या, प्रोपियोनी बैक्टीरियम। ठीक है, पापा जी से क्या याद रखना है, पापा जी से याद रखना है प्रोपियोनी बैक्टीरियम। पापा जी से याद रखना है आपको प्रोपियोनी बैक्टीरियम। ठीक है, क्या बनाते हैं ये स्विट्जरलैंड से? स्विस cheese. ठीक है, क्या बनाते हैं? स्विस cheese. ठीक है, ओके। अब प्रोपियोनी बैक्टीरियम स्विस cheese बनाता है और इस कौन सी स्पीशीज बनाती है? तो शर्मानी। ठीक है, शेरमैनी। ठीक है, तो ये आप ऐसे याद रख सकते हो कि पापा जी स्विट्जरलैंड जाकर शर्मा गए। पापा से याद रखो प्रोपियोनी बैक्टीरियम, स्विट्जरलैंड से याद रखो स्विस cheese, और जाकर शर्मा से याद रखो शर्मानी। तो प्रोपियोनी बैक्टीरिया शर्मानी स्विस cheese का फॉर्मेशन करता है। अब ये जो बैक्टीरिया है ये एक लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया है जो लैक्टोज को क्या करता है, लैक्टोज को तोड़ता है और लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट करता है। और साथ ही साथ जब ये फर्मेंटेशन करेगा बच्चों, क्या करेगा बच्चों, फर्मेंटेशन करेगा तो कार्बन डाइऑक्साइड भी निकलेगी। डन है, इतनी बात में अभी तक I don't think so कि कोई कंफ्यूजन होना चाहिए आपको, है क्या? बताइए मुझे, अगर कोई कंफ्यूजन है तो प्लीज मुझे बताइए। और एक और चीज बताती हूं मैं, ध्यान से समझिएगा। देखिए, जब भी हम cheese की बात कर रहे हैं और जब भी हम फर्मेंटेशन की, cheese फर्मेंटेशन का प्रोसेस है, ठीक है, मतलब cheese बनाना एक फर्मेंटेशन करने वाला प्रोसेस है। तो बच्चों जी जब भी हम cheese बनाते हैं, ठीक है, जब भी हम क्या बनाते हैं, cheese बनाते हैं, तो फर्मेंटेशन होता है उसमें, ठीक है। अच्छा चलो bread में वाली प्रोसेस है, ठीक है, ये क्लियर हुआ आपको। तो जब फर्मेंटेशन होगा, जब वो मैच्योर होगी cheese, तो कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा, ठीक है। ये जो बैक्टीरिया है ये फर्मेंटेशन करेंगे, फर्मेंटेशन होने से कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा, कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा तो cheese को भुम भुम करके बाहर जाएगा और cheese में छेद करता हुआ जाएगा। क्लियर है? तो जिसमें जितने ज़्यादा छेद होते हैं वो cheese उतना ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस किया होता है, हम ऐसा मानते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले लार्ज होल्ड cheese, जिसे हम स्विस cheese कहते हैं, ये कौन बनाता है? ये बनाता है प्रोपियोनी बैक्टीरियम शर्मानी। और इसमें बहुत सारे, it is ripened with the help of CO2 producing bacterium. ये जो बैक्टीरिया होता है ये फर्मेंटेशन के दौरान, फर्मेंटेशन किसका बेटा? शुगर का फर्मेंटेशन हो रहा है भाई, दूध है ना तो दूध में शुगर भी होगी, दूध में शुगर फर्मेंट होगी तो कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा। ये बहुत ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है जिसकी वजह से इस चीज़ में बड़े बड़े छेद होते हैं। तो जेरी जो चीज़ खाता है वो यही होता है। एक होती है आपकी <clears throat> रॉक फोर्टी cheese, ठीक है, ये बनती है आपकी किससे? penicillium roqueforti से। और पेनिसिलियम बच्चों जी एक फंगस होता है, क्या होता है? फंगस होता है। तो मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रही हूँ कि cheese को सिर्फ बैक्टीरिया नहीं बनाते, cheese को फंगस भी बनाते हैं। इसलिए इस cheese का अगर मैं यहाँ पे बना नहीं, रॉकफोर्ट cheese दी हुई है क्या कहीं पे? ओके, अगर आप रॉकफोर्ट cheese देखें तो इसमें आपको ब्लैक ब्लैक डॉट भी दिखाएंगे, ये फंगस ही है। और ये फंगस जो होते हैं इसमें ग्रो होते हैं और इसमें फ्लेवर भी ऐड करते हैं, ठीक है। <coughs> जैसे कि कैमेम्बर्ट cheese, ये cheese जो होते हैं ये, ये भी पेनिसिलियम की कैमेम्बर्टी स्पीशीज बनाती है। Camembert cheese, where is the camembert cheese, look at this, ठीक है, क्रीम कलर की होती है, इसमें होल दिखाई देते हैं। तो मैं आपको ये बता रही हूँ कि होल इज डिपेंड अपॉन कि how much the organism get doing the fermentation. जितना ज़्यादा फर्मेंटेशन होगा उतना ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड, मतलब बेसिकली बहुत ज़्यादा फर्मेंटेशन करके बहुत ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करोगे तो लार्जर छेद बनेंगे, निकलेगा बाहर तो लार्जर छेद बनेंगे, और अगर कम करोगे कम छेद बनेंगे, तो मतलब ये कि उस स्पीशीज ने फर्मेंटेशन तो किया पर कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा प्रोड्यूस नहीं की। तो रॉक फोर्टी cheese जो कि बनी penicillium roqueforti से, और आपकी कौन सी cheese, स्विस cheese जो कि बनी पापा जी शर्मा गए से, मतलब प्रोपियोनिबैक्टीरियम शर्मानी से, ठीक है। आगे बढ़े, सो ये प्रोसेस मैंने आपको बताया। नाउ अगला प्रोसेस जो हम पढ़ने वाले हैं वो है bread फॉर्मेशन, ठीक है। bread फॉर्मेशन जो है ये भी घर पे हम cheese भी मैंने आपको बताया घर पे आप cheese भी बना सकते हो, घर पे आप bread भी बना सकते हो, नहीं बना सकते क्या? बना सकते हैं। अगर हमें घर पे bread बनाना है तो सबसे पहले एक कटोरे पे bread पढ़ रहे हैं हम लोग बच्चों जी, अब we are talking about the bread, ठीक है। एक कटोरे पे फ्लावर ले लो, ठीक है, एक कटोरे पे फ्लावर क्यों नहीं ले लेते? हाँ मैम ले लेते हैं, टेंशन मत लीजिए, ठीक है। इस कटोरे पे हमने फ्लावर लिया, ठीक है, ये ले लिया फ्लावर, कोई टेंशन नहीं, ये हो गया फ्लावर। अब इस फ्लावर में हम चाहते हैं कि फर्मेंटेशन हो, ठीक है, क्या हो? फर्मेंटेशन हो। और हमने ऊपर से इसमें ऐड किया ईस्ट, क्या ऐड किया? Dry yeast. देखो क्या लिख रही हूं मैं, इसमें हमने ऊपर से ऐड किया ड्राई ईस्ट, डन है बच्चों। और इस ड्राई ईस्ट का बॉटनिकल नेम, जूलॉजिकल नेम क्या है? ये है सैकरोमाइसिस सेरेविसाई, ठीक है। Don't go with the spelling बच्चों, सैकरोमाइसिस सेरिवेसियाई, ठीक है।
V C I, ठीक है, वी, अरे यार साफ साफ लिखती हूँ यार, एस ए ई, ठीक है, सैक्रोमाइसिस सेरिविसाई। ये क्या है बच्चों, क्या ये बैक्टीरिया है? नहीं, ठीक है। Saccharomyces cerevisiae is the only unicellular fungus, ठीक है, Saccharomyces cerevisiae is the only unicellular fungus, ठीक है, ये एकमात्र यूनिसेल्युलर फंगस है, ठीक है, डन है इतनी बात। अब हमको इसमें से, इसमें थोड़ा सा क्या ऐड करना पड़ेगा, पानी, ठीक है, और पानी ऐड करने के बाद आपने इसका डो बना लिया, क्या बना लिया, डो, ठीक है, डन है। और कुछ समय के बाद अगर आप देखें तो ये डो जो है वो राइज हो जाएगा, ठीक है, डो क्या हो जाएगा बच्चों, राइज, ठीक, मतलब ये कुछ आपको ऐसा दिखाई देने लगेगा, it is like that only. ये डो जो है आपको ऊपर ऐसे ऊपर आता हुआ ऐसा दिखाई देने लगेगा, ये उतना ऊपर आ गया डो, ठीक है, ये डो पूरा ऊपर तक ऐसे आ गया, ठीक है। ध्यान समझते जाना, bread मेकिंग है ना, इस प्रोसेस को हम कहते हैं बच्चों जी लेवनिंग, ठीक है, इस प्रोसेस को हम कहते हैं लेवनिंग, ठीक है। आइए समझते हैं। बेसिकली ईस्ट क्या कर रहा है, तीन प्रकार की एक्टिविटीज इस फ्लावर के अंदर कर रहा है, ठीक है। ईस्ट जो है ये तीन प्रकार की एक्टिविटी इस फ्लावर के अंदर कर रहा है। देखो मैं क्या स्पेलिंग लिखते जा रही हूँ, पगलाई गई हूँ मैं, ठीक है। ये ईस्ट जो है ये तीन प्रकार की एक्टिविटीज फ्लावर के अंदर कर रहा है। देखिए क्या क्या, सबसे पहले ये कर रहा है, आ, इसके ये एंजाइम बना रहा है एमाइलेस, ठीक है, ये एक और एंजाइम बना रहा है माल्टेस, ठीक है, एक और एंजाइम बना रहा है माल्टेस, और एक और एंजाइम बना रहा है जिसे कहते हैं जाइमेज। जाइमेज। bread मेकिंग पढ़ रहे हैं हम लोग, मम्मी ने बोला आज हम लोग bread बनाएंगे, ठीक है, उन्होंने कटोरे पे फ्लावर लिया और फ्लावर में ड्राई ईस्ट डाला, ठीक है। अभी अभी जब तक ईस्ट ड्राई है तब तक वो मल्टीप्लिकेट नहीं करेगा, पर जैसे ही आपने वाटर डाला जो ड्राई ईस्ट है वो एक्टिवेट हुआ, मतलब, और उसमें भी वाटर ठंडा डालोगे तो उतना एक्टिवेट नहीं होगा, हमेशा हल्का गर्म पानी, क्योंकि ह्यूमिडिटी, ह्यूमिड जो आपकी वार्म जो हवा होती है और पानी जो होता है ये ग्रोथ को बढ़ाता है, ठीक। ईस्ट एक्टिवेट हुआ और ईस्ट जो है वो तीन प्रकार के एंजाइम निकाल कर तीन प्रकार की एक्टिविटी करवाएगा। देखिए क्या क्या है। अगर ईस्ट, ठीक है, ईस्ट एक्टिविटी यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, ईस्ट कॉपी में लिख लीजिएगा बच्चों, ईस्ट एक्टिविटी, ठीक है, ईस्ट एक्टिविटी। चलिए सबसे पहले जो ईस्ट में क्या होता है बच्चों, जो आपका गेहूं का आटा होता है उसमें क्या होता है बच्चों, स्टार्च, तो स्टार्च है, ठीक है। फ्लावर में क्या है बच्चों, स्टार्च। तो सबसे पहले जब एमाइलेज एक्टिविटी होगी, और अगर आपको याद होगा तो I don't think so कि ये मुझे बताने की जरूरत पड़नी चाहिए, ठीक है। जब एमाइलेज की एक्टिविटी होगी, ध्यान से समझना, तो ये स्टार्च जो है ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, माल्टोज में। डाइजेशन में आप लोगों ने पढ़ा होगा और मैं ये नहीं बताने वाली हूँ, ठीक है।
ईस्ट जो है वो जैसे ही फ्लावर के अंदर पहुंचेगा वैसे ही वो तीन प्रकार के एक्टिविटी, तीन प्रकार के एंजाइम निकालेगा। सबसे पहला एंजाइम जो वो निकाल रहा है बच्चों वो है एमाइलेज, ठीक है। एमाइलेज जो है वो starch, starch is the polymer of glucose, और ये स्टार्च व्हीट फ्लोर में पाया जा रहा है, और ये स्टार्च को तोड़ेगा एमाइलेज और ये कन्वर्ट करेगा माल्टोज में। माल्टोज एक डाइसैकेराइड है, डाई मतलब दो ग्लूकोज की यूनिट ऐसे मिलती है ना, ये ऐसे, ठीक है, कितना गंदा बनाया, लो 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 लो, ठीक है। सो जब दो ग्लूकोज की यूनिट इस तरीके से जुड़ जाती हैं ये, तो आपका माल्टोज का फॉर्मेशन होता है। नेक्स्ट एक्टिविटी जो है वो इसी माल्टोज पर होगी, और माल्टोज पर कौन सा अब ईस्ट का एंजाइम एक्ट करेगा, माल्टेज, माल्टेज, और ये इसको किसमें कन्वर्ट कर देगा बच्चों, माल्टेज, और ये इसको कन्वर्ट करेगा ग्लूकोज में। क्या होगा, ग्लूकोज में। डन। अब ये ग्लूकोज पर एक्ट करेगा जाइमेज, जाइमेज, और ये इसे कन्वर्ट करेगा इथेनॉल में और कार्बन डाइऑक्साइड में। इथेनॉल जो है ये वॉलेटाइल होती है, अल्कोहल वॉलेटाइल होता है, और CO2 जब बाहर निकलेगा तो आपका जो डो है वो राइज होगा, डो जो है वो राइज होगा, समझे। जब आप ईस्ट डालते हैं तो आपका जो डो होता है, जब आप उसमें ऐसे हाथ डालोगे तो छेद छेद दिखाई देंगे, और जब आप उसमें हाथ डालोगे तो हवा भरी हुई होगी। क्या किया, तीन एक्टिविटीज करता है। सबसे पहले कैसे काम करता है, ईस्ट तीन प्रकार के एंजाइम निकालता है। सबसे पहला ईस्ट जो एंजाइम निकालता है वो होता है एमाइलेज। आपका जो डो है उसमें है स्टार्च, स्टार्च को तोड़ने के लिए we have an enzyme called as amylase. सबसे पहले स्टार्च तोड़ो, ठीक है। स्टार्च क्या है रे, पॉलीमर ऑफ ग्लूकोज है ना बच्चों जी। तुम लोग यार Biology, Biology एक अलग चैप्टर नहीं है यार कि हम आज, आज पढ़ेंगे human health and care, human micro microbes in human welfare, ये सब एक दूसरे से लिंक्ड है। If you want to make the bread first you have to know what is the starch. Starch is a polymer of glucose. तो इसको इतना तोड़ो कि पहले वो ग्लूकोज बने, उसके बाद ही ग्लूकोज को फर्मेंट करोगे। और आप लोगों ने पढ़ा है ना एनारोबिक फर्मेंटेशन, तो जब भी हमको, ध्यान से सुनो, जब भी हमको bread बनाना है तो डो को पहले हम ढक देते हैं। डो राइज ही तब होगा जब इसको यहाँ पे ढकोगे, ठीक है, ढकोगे तो बाहर से कोई एयर अंदर नहीं आ सकती। और आपको मैं बता दूं कि it is the anaerobic fermentation. Yeast में पढ़ाया है ना आपको, एनारोबिक रेस्पिरेशन पढ़ा है कि नहीं पढ़ा आप लोगों ने? अब ईस्ट जो है वो एनारोबिक रेस्पिरेशन शो करेगा। तो ईस्ट तीन प्रकार के एंजाइम निकालता है, पहले स्टार्च को माल्टोज में तोड़ो, फिर एक और एंजाइम निकालता है माल्टेज, माल्टेज को ग्लूकोज में तोड़ो, दो ग्लूकोज बनेंगे। अब इस ग्लूकोज का फर्मेंटेशन करना है, ठीक है, और ये ईस्ट जो है इस ग्लूकोज को फर्मेंट करेगा बाय the process of, मेरे प्यारे लल्ला, मेरे जिगर के टुकड़ों, मेरे आंखों के तारे, ठीक है, मुझे हार्ट अटैक मत दिलवा देना किसी दिन इतना चिल्लवा चिल्लवा के, ग्लाइकोलिसिस।
पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? मैम हमको ये याद नहीं कि हमने कल क्या खाना खाया, तो bread पढ़ा रही हूँ, ऊपर से हमें ऐसे बोल रही हो कि ये भी पढ़ो। अरे मेरे प्यारे बच्चों देखो, ग्लूकोज को सेल के अंदर ले जाएगा ईस्ट अपने ग्लू, वो आगे कुछ नहीं लेगा, पहले वो सभी काम बाहर करेगा, फिर ग्लूकोज अंदर लेगा, फिर अपने साइटोप्लाज्म में वो इस ग्लूकोज को कन्वर्ट करेगा by the help of zymase and by the different types of another enzyme, और ये कन्वर्ट करेगा इथेनॉल में, CO2 में, और CO2 बाहर निकलेगी, जिससे आपका राइज जो डो है वो राइज हो जाएगा, फूल जाएगा, ठीक है। उसके बाद डो राइज होगा, उसके बाद हम इसे बेक करेंगे, और जब इसे बेक करते हैं तो इसे कहते हैं लोफ। लोफ को कट करेंगे और गपर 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 खा लेंगे। This is the bread formation, this is the bread formation. और ईस्ट को ही हम इसीलिए कहते हैं बेकर्स ईस्ट, इसीलिए ईस्ट का जो नाम है वो है बेकर्स ईस्ट। डन है मेरे प्यारे लल्ला, डन डना डन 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 सन सना सन सन सना सन, आहा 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 आहा, ओहो ओहो, ठीक, डन है। आइए, so bread selected strain of baker's yeast Saccharomyces cerevisiae, ठीक है, मोलासेस, ठीक है, व्हाट इज मोलासेस? देखो, जो मोलासेस का मतलब समझते हो, <clears throat> जब गन्ना होता है, जब गन्ने का जूस निकलता है तो जो भूसी बचती है उसमें भी हम लोग मोलासेस को उससे भी निकालने का काम करते हैं अपन, जो है फर्मेंट करते हैं उसको, ठीक है। चलिए, a small quantity of baker yeast which is a Saccharomyces cerevisiae added to the wheat flour, ठीक है, उसके बाद उसको डो करो, उसके बाद उसे वार्म टेम्परेचर में ढक के रखो ताकि एनारोबिक जो है रेस्पिरेशन हो सके। और इस प्रोसेस को हम कहते हैं लेवनिंग। क्या कहते हैं? लेवनिंग। लेवनिंग की स्पेलिंग में क्या लिखा है मैंने यार, एल ई ए लिखना चाहिए, एल ई ए, ठीक है। This is the leavening, important है, याद रखना। ये सब लोग नोट्स बनाते हो कि नहीं बनाते हो यार? बोर्ड में मैं जो इतनी कारस्तानी करती हूँ, तो गोदा गादी करती हूँ, ये तुम्हारे लिए ही करती हूँ ताकि तुम भी अपने पेजेस में व्हाइट पेजेस लेके बैठा करो, है ना। ओके, नाउ लेवनिंग जो होता है इसमें क्या होता है बच्चों, तीन प्रकार के एंजाइम ईस्ट निकालता है, जैसे एमाइलेज, माल्टेज, जाइमेज, ठीक है। उसके बाद लास्ट में हम माल्टेज की वजह से ग्लूकोज बनाते हैं और ग्लूकोज का फर्मेंटेशन जाइमेज की प्रेजेंस में होता है और अल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, अल्कोहल वॉलेटाइल है तो उड़ जाती है, ठीक है। Two causes of swelling and leavening of dough कौन है बच्चों? लेवनिंग का क्या कारण है? ग्लूकोज का fermentation. Leavening dough is bake, जिसको हम लोफ कहते हैं, both carbon dioxide and ethyl alcohol evaporate and making the bread soft, ठीक है, इसलिए bread में आपको इतने छेद दिखाई देते हैं, ठीक है। आगे बढ़े, नाउ अब हम बात करते हैं जो कि हमारा बड़ा ही फेवरेट नाश्ता है, मतलब मेरा तो यार मुझे तो सच में भूख लग रही है, मतलब पहले अपन ने क्या पढ़ा, cheese पढ़ा लिया, bread पढ़ा लिया, अब एक तो dosa इडली तो I love South Indian food, मतलब I love, okay चलो कोई बात नहीं यार, मैडम के भूखे प्यासे होकर पढ़ाने का कुछ तो मुझे सिला मिलेगा, ठीक है। अब ये तुम ऐसा सिला मत देना कि जो है तो मैं ऐसा बोलूँ कि अच्छा सिला दिया तूने मेरी वफा का, मैंने तुझे इतना पढ़ाया और तू निकल लिया, ठीक है। ऐसे गाने मुझे गाने पे मजबूर मत करना, ठीक है। नीट क्वालिफाई कर लो। चलो, सो dosa और इडली जो है हम कैसे बनाते हैं, दाल चावल को मिक्स करते हैं। नॉर्मली जब हम bread बनाते हैं तो उसमें हम ऐड करते हैं what, ईस्ट। पर जब हम dosa इडली बनाते हैं, इडली उपमा ज़्यादा फर्मेंटेड फूड नहीं, उपमा तो इंस्टेंट होता है, ठीक है। तो इडली और dosa में, इडली, ठीक है, इडली एंड dosa, इसमें आपको बाहर से कुछ ऐड नहीं करना, इसमें एनवायरनमेंट ऐड कर देता है। क्या क्या बच्चों, एक होता है ल्यूकोनॉस्टॉक, वो नॉस्टॉक नहीं है ना, ल्यूकोनॉस्टॉक और स्ट्रेप्टोकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस, ठीक है। ये दो बैक्टीरिया जो है ये घोल में, जो इडली का दाल चावल का घोल है, ये दोनों बैक्टीरिया एनवायरनमेंट से ही ऐड हो जाते हैं, ठीक है, एनवायरनमेंट से ही ऐड हो जाएंगे। उसके बाद मम्मियाँ उसको ढककर एक अंधेरी जगह पे रख देती ताकि क्या हो सके, एनारोबिक रेस्पिरेशन। एनारोबिक रेस्पिरेशन होगा तो इडली में क्या बनेगी, कार्बन डाइऑक्साइड, जिससे आपका जो इडली का घोल होगा वो राइज होगा। तो देखो ल्यूकोनॉस्टॉक एंड स्ट्रेप्टोकोकस, ठीक है। तो पहले उसको पीस लो, फिर उसके बाद थोड़ा देर बाहर रखो, फिर ढक के रख दो। जो स्ट्रेप्टोकोकस एनवायरनमेंट आके उस पर लैंड होंगे वो उसको यूटिलाइज करेंगे, बदले में कार्बन डाइऑक्साइड निकालेंगे, ठीक है, जिसकी वजह से आपका जो डो होगा, ठीक है, ऐसे फूल जाएगा। CO2 produce during fermentation causes the puffing of the dough. इसलिए हम कहते हैं कि जिस अगर इडली में फर्मेंटेशन अच्छा नहीं हुआ तो इडली सॉफ्ट नहीं बनेगी, ठीक है, समझ रहे हो ना। तो इसलिए फर्मेंटेशन होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वही इडली में क्या निकालता है, कार्बन डाइऑक्साइड। फिर जब हम उसको स्टीम करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलेगी और आपकी इडली सॉफ्ट बनेगी और छेद वाली बनेगी। क्लियर है? Done. And it is very healthy, क्योंकि जब भी हम किसी भी बैक्टीरिया, कोई भी बैक्टीरिया फर्मेंटेशन करता है तो वो सिर्फ और सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड और एथेनॉल नहीं निकालता, वो बहुत सी और सारी चीज़ें उस बैटर में निकाल देता है, उस चीज़ में निकाल देता है जो हमारे हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिशियल होती है। साथ साथ वो बैक्टीरिया भी खा रहे हो जो कि गट के लिए हेल्दी है, ठीक ना। अब ये आपके एनसीईआरटी में नहीं है, पर इसके बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी है बच्चों, which is the single cell protein, ठीक है। क्या होता है single cell protein? Production of microbial biomass as a supplementary food for humans and animals, ठीक है। बेसिकली इसमें हम कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का इस्तेमाल करते हैं जिनको as it is dry form में हम लेते हैं ताकि हमारी एनर्जी बढ़ सके। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है spirulina, which is the type of algae, yeast and fusarium, ठीक है। इनको हम लेते हैं, बेसिकली क्या करना है वो देखो, उसको ड्राई करो पहले, ओके। तो क्या क्या है ये, जैसे कि आपको ईस्ट पता है कि ये फंगस है, फ्यूजेरियम भी एक फंगस है, और स्पाइरुलिना जो है जैसे मैंने आपको बताया एक साइनोबैक्टीरिया है, ठीक है, ओके, फिलामेंटस साइनोबैक्टीरिया है। तो <clears throat> हम क्या करते हैं कि इनको इनको ले आते हैं, उगा लेते हैं पहले, फिर इनको ड्राई करते हैं, ठीक है। और ये they are good for health, infection नहीं करते, ठीक है। और ये जो single cell protein होते हैं, मतलब सिंगल सेलुलर ऑर्गेनिज्म में है ये, और वैसे तो फंगस मल्टी सेलुलर है, पर इनको सेल निकालो बढ़िया इनकी और इनको ड्राई करो, प्योरीफाई करो, और एक प्रोटीन, क्योंकि इसमें बहुत रिच प्रोटीन होता है इनकी सेल्स में, ठीक है।
और ये पर इनका फैट में पुअर होते हैं, विटामिन्स में जो है पुअर होंगे, पर ये नहीं, विटामिन्स भी अच्छे होते हैं और इसमें मिनरल्स भी अच्छे होते हैं और आपका प्रोटीन भी अच्छा होता है, बस फैट नहीं होता। इसलिए जो लोग भी डाइट में होता है वो generally single cell protein supplement कहते हैं ना, सप्लीमेंट खाओ सप्लीमेंट खाओ, यही है वो सप्लीमेंट। अब कुछ लोग जो है नेचुरली वो है फ्यूजेरियम वगैरह से नहीं बनने आते, केमिकली प्रोटीन बनाने लगते हैं, पर जो सप्लीमेंट है वो यही है बच्चों, ठीक है। So single cell protein is useful in the useful in the reducing environmental pollution, क्योंकि हम जो है आसपास की सारे फ्यूजेरियम ला लो, उसको ड्राई कर लो तो फंगस भी हटा, साइनोबैक्टीरिया भी हटा, ठीक है। And it is often grown over the medium, अगर आप नहीं ला पा रहे हो तो आप लैब में भी इनको ग्रो कर सकते हो, ठीक है। Grown over the medium organic waste, having organic waste from the agriculture and the industries, मतलब कुल मिला के जितने वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं उनमें ये सारे फंगस ग्रो होते हैं। तो हम लोग कहीं से भी वेस्ट हटाते हैं तो उनसे ये फंगस और बैक्टीरिया को चुन लेते हैं, उसको प्योरीफाई कर लेते हैं, प्रोटीन बना लेते हैं और उसको अपने सप्लीमेंट में खाते हैं। तो इससे पोल्यूशन भी दूर होता है सब जगह का। नाउ जो आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है वो है टॉडी, ठीक है। टॉडी साउथ इंडिया का एक बहुत ही पॉपुलर जो है ड्रिंक है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो पाम ट्री होता है, ठीक है, पाम ट्री जो होता है उसके उसमें के अंदर आपने देखा होगा वो चढ़ जाते हैं ऊपर, फिर उसको काटते हैं और उसे जो है रस निकालते हैं, तो ये पाम सैप कहलाता है। तो ऊपर चढ़ जाओ ऐसे, ठीक है, उसके बाद उसको काटते हैं और उससे एक सैप निकलता है, उसके सैप को कलेक्ट कर देते हैं और उसको फ्रेशली भी पी सकते हैं और नहीं तो उसके बाद उसको फर्मेंटेशन के लिए छोड़ देते हैं। अब इस पाम के सैप का जो फर्मेंटेशन करता है उस स्पीशीज का नाम है कैरियोटा यूरेंस, ठीक है, ये याद नहीं रखेंगे तो भी ठीक है। उसके बाद ध्यान से समझिएगा, टोडी जो है कुछ समय के लिए रख दे दिया जाता है, उसके बाद उसमें ईस्ट वगैरह ग्रो हो जाते हैं, फर्मेंटेशन में ईस्ट वगैरह ग्रो हो जाते हैं और उसके बाद जो ड्रिंक होती है वो पी ली जाती है। पर इसका अगर आपने ज्यादा फर्मेंटेशन किया तो वो खट्टी हो जाती है, फिर वो पीने लायक नहीं होती, ठीक है। अदर फूड्स में देखो, समझ गए टॉडी क्या होता है, what is toddy? Toddy is a fermented palm sap, ठीक है। इसको आप कुछ नहीं और इसमें कुछ अलग से डालना नहीं, बस वो क्या करते हैं इसे जाकर छोड़ देते हैं करीब 20 घंटे तक, उसके बाद वो हल्का सा उसमें ईस्ट वगैरह ग्रो हो जाते हैं और फिर वो फर्मेंट कर देते हैं और हल्का सा स्वाद आता है। अल्कोहल बनेगा तो थोड़ा सा नशा भी होगा, स्वाद भी होगा और कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह भी निकलेगी। अब इसको बहुत देर छोड़ दोगे तो अल्कोहल निकलता जाएगा, निकलता जाएगा, निकलता जाएगा, जिसकी वजह से वो खट्टा हो जाता है, फिर वो नहीं पिया जाता, ठीक है। Microbes जो होते हैं वो बहुत और चीज़ों के लिए भी यूज़ होते हैं, जैसे कि सोयाबीन फर्मेंट करते हैं अपन टोफू बनाते हैं, क्या बनाते हैं? टोफू। बैम्बू शूट्स को चाइनीज लोग फर्मेंट करके खाते हैं, फर्मेंटेड फिश खाई जाती हैं, फर्मेंटेड कैबेज खाया जाता है in the form of sacred sauerkraut, tempeh खाया जाता है इन द इंडोनेशिया। तो बहुत सारे फर्मेंटेड फूड हैं। और फर्मेंटेशन का मतलब ये होता है कि We add the bacteria, और अगर हम नहीं भी ऐड करें तो एनवायरनमेंट ऐड कर देगा, ठीक है। और उसके बाद वो उस फूड प्रोडक्ट का जो कंटेंट है उसको फर्मेंट करेगा, उससे कार्बन डाइऑक्साइड निकालेगा, उससे एसिड निकालेगा, उससे ऑर्गेनिक एसिड निकालेगा, जिससे उसमें फ्लेवर ऐड होता है, ठीक है। जैसे सोयाबीन वीट को फर्मेंटेशन करेंगे तो सोया सॉस भी निकलता है, इससे टोफू बनता है, सूफू बनता है, टेम्प बनता है, ठीक है। जापानीज लोग टोफू खाते हैं, चाइनीज लोग भी टोफू खाते हैं, ठीक है। टोफू सूफू खाते हैं चाइनीज लोग और टेम्प खाते हैं इंडोनेशियन लोग, ये सब एक ही चीज है ऑलमोस्ट, ठीक है। समझ में आई बात। और सोयाबीन को फर्मेंट करके हम सोया सॉस भी निकालते हैं, क्लारा वाला डालते हैं ना, वो फर्मेंटेशन का ही है, ठीक है। डन है, ठीक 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 ठीक, डन। अब एक टेबल बनाई है और इसमें हमको बस कुछ नहीं करना है, एक रिविजन करना है। curd के लिए हमने कौन सा बैक्टीरिया यूज किया था बच्चों जी? हमने यूज किया था लैक्टोबैसिलस एसिडोफिलस। yoghurt के लिए हमने स्ट्रेप्टोकोकस को भी यूज किया था और लैक्टोबैसिलस बल्गेरिस को यूज किया था। buttermilk के लिए हमने किसको यूज किया था? स्ट्रेप्टोकोकस को भी यूज किया था, लैक्टोबैसिलस एसिडोफिलस को भी यूज किया था। सॉर क्रीम ये आपको नहीं पढ़ना है। कैमेम्बर्ट cheese के लिए penicillium camemberti, रॉकफोर्ट के लिए penicillium roqueforti, और <coughs> और आपके स्विस cheese के लिए शर्मा जी शर्मा गए, मतलब कि ये पापा जी जो है वो स्विट्जरलैंड जाके शर्मा गए, प्रोपियोनी बैक्टीरियम शर्मानी, ठीक है, done. So basically we have done the microbes which are responsible for the household, ठीक है, क्या क्या फूड में हम लोग कितना यूज करते हैं, okay. You would be surprised to know that we use microbes of the product derived from them every day. हम बहुत सारी ऐसी चीज़ों खाते हैं जो microbes की वजह से ही बनती हैं। A common example is the production of curd from the milk. Microorganism lactobacillus and other commonly called, इसको other name क्या है इसका, lacto, lactic acid bacteria, ठीक है। It grow in the milk and convert it into the curd. During the growth of lacto, lactic acid bacteria, it produces acid, और ये एसिड की वजह से मिल्क कोगुलेट होता है, ठीक है। और ये क्या कर रहा है, और ये मिल्क प्रोटीन को डाइजेस्ट कर रहा है, ठीक है। Small amount of curd is added to the milk as a inoculum और स्टार्टर, ठीक है। तो जो एक चम्मच ऐड कर रहे हो ना ताकि पूरा curd बने, वो इनोकुलम कहलाता है। और इस एक इनोकुलम में मिलियंस ऑफ लैक्टोबैसिलस होते हैं, पर ये याद रखिएगा कि हमेशा सुटेबल टेम्परेचर पे ही डालना, नहीं तो ज़्यादा ठंडे दूध में भी दही नहीं जमेगा, ज़्यादा गर्म में भी नहीं, करीब 30 से 40 डिग्री टेम्परेचर, ठीक है। और ये मिल्क को curd में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। अगर और ये मिल्क curd जो होता है इसकी न्यूट्रिशनल क्वालिटी ज़्यादा होती है क्योंकि curd में विटामिन बी ट्वेल्व भी पाया जाता है। इन आर स्टमक जो है, in our stomach lactic acid bacteria बहुत बेनिफिशियल होता है, उसमें कोई भी खराब बैक्टीरिया होगा तो वो उसे मारेगा और आपका पीएच मेंटेन करता है, क्योंकि एसिडिक होता है तो वहां सर्वाइव भी कर जाता है। The dough, the dough which is used for the making food such as dosa, dough, dough, ठीक है, dosa, dosa के लिए जो हम बैटर मतलब dough, idli is also fermented by the bacteria. The puffed up appearance of the dough Is due puffed होता है डो, प्रोडक्शन ऑफ CO2 होता है, इसलिए can you tell which metabolic pathway is taking place resulting the formation of CO2? कौन सा? ग्लाइकोलिसिस, ठीक है, ग्लाइकोलिसिस की वजह से CO2 बनता है। ओके, ओके, तो ये सही सीक्वेंस लगा हुआ है। तो ड द डो, डो मतलब बैटर होगा इडली dosa के लिए और डो होगा bread के लिए। तो जब हम इडली dosa बनाते हैं तो ये बैक्टीरिया से फर्मेंट किया जाता है और ये बैक्टीरिया एनवायरनमेंट से आते हैं। पर अगर हम bread बना रहे हैं <coughs> तो बैक्टीरिया कहाँ से आएगा, हमको डालना पड़ेगा, ठीक है। Similarly the dough which is use for, हाँ सही तो लगा यार। तो डो जो हम bread के लिए मंगाते बनाते हैं उसमें हम कौन सा ईस्ट डालते हैं, बाहर से डालना पड़ता है बेकर ईस्ट, ठीक है। नंबर ऑफ ट्रेडिशनल ड्रिंक्स जो है वो भी फर्मेंटेशन से बनाए जाते हैं, जैसे कि टॉडी। टॉडी एक ट्रेडिशनल ड्रिंक है जो कि साउथ इंडिया में यूज की जाती है। इसमें हम सैप को फर्मेंट करते हैं जो कि पाम से निकाला जाता है। इसके साथ साथ फिश, सोयाबीन, बैम्बू स्टिक, इन सबको भी हम फर्मेंट करके खा सकते हैं, ठीक है। चाइनीज cheese इज, अच्छा अगला है cheese. cheese सबसे ओल्डर फॉर्म है जिसको हम आज भी इस्तेमाल कर रहे हैं, फर्मेंटेशन का ही प्रोडक्ट है। डिफरेंट वैरायटी ऑफ cheese जो होते हैं इनके किस चीज़ से ज़्यादा रहता है, कैसा टेक्सचर है, कैसा फ्लेवर है, कैसा टेस्ट है, एज इट इज पढ़ाया मैंने आपको। The specificity is coming from the microbe use. ये सारी चीज़ें चेंज हो सकती हैं डिपेंड ऑन कि कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म आप कल्चर के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे लार्ज होल जो cheese होता है वो होता है स्विस cheese, ठीक है। इसमें बहुत बड़े बड़े छेद होते हैं क्योंकि हम जिस बैक्टीरिया का इस्तेमाल इसमें कर रहे हैं वो है प्रोपियोनी बैक्टीरिया शर्मानी, और ये बहुत ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करता है जिसकी वजह से cheese में बड़े बड़े छेद होते हैं। रॉकफोर्ट cheese, इसमें हम एक फंगस यूज करते हैं, एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ है पर बता देती हूँ, penicillium roqueforti, ठीक है। ये एक ब्लैक कलर की दिखती है क्योंकि ये फंगस इसमें एक ब्लैक कलर का कलर प्रोड्यूस करेगा और एक अलग प्रकार का फ्लेवर ऐड करेगा, ठीक है बच्चों। So today we have learn what, today we have learn the microbes which are involved in the household activities. जैसे डेयरी में curd बनाया, yoghurt बनाया, छाछ बनाया और आपका और क्या बनाया मिल्क से यार, ठीक है, curd ये सब बनाया, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने बनाया cheese बनाया मिल्क से, और हम उसके बाद हम लोगों ने पढ़ाया टोडी के बारे में पढ़ा, single cell protein के बारे में पढ़ा, डिफरेंट टाइप्स ऑफ cheese के बारे में पढ़ा, ये सारी चीज़ें हमने बात करी। और हमको इस लेक्चर के बाद ये समझ में आ गया कि घर पर जो भी इडली dosa पड़ा, उपमा पड़ा, तो ये बेसिकली घर पे जो भी चीज़ें होती हैं मम्मी इंटेंशनली नहीं करती, मम्मी को नहीं पता है कि ये इडली का जो डो है राइस के हो गया, पर आज के बाद आपको ये समझ में आ गया कि जब भी मम्मी दाल चावल पीस के बाहर रखती है तो उसमें स्ट्रेप्टोकोकस ऐड हो जाता है, ठीक है, उसमें बहुत सारे ल्यूकोनॉस्टॉक ऐड हो जाते हैं जो दाल चावल को फर्मेंट कर देते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड निकालते हैं, जिससे इडली सॉफ्ट बनती है। मम्मी को नहीं पता है पर मम्मी के बच्चे को पता है क्योंकि उसकी दूसरी मम्मी ने उसको बताया है, ठीक है। So this is it, I hope you learn and enjoy the session of household activities with the help of microbes. अगर आप ऐसे ही मेरे शानदार लेक्चर चाहते हैं तो क्यों नहीं आते हैं Magnet Brains पे मेरे प्यारे बच्चों। आपको कुछ नहीं करना है, class 12 पे जाना है, वहां पर सारी प्लेलिस्ट बनी हुई है, मेरी फोटो पे क्लिक करो, सब आपको मिलेगा ए टू जेड चीज, और आप उनको पढ़ते जाओ। प्लेलिस्ट देखो, सारे लेक्चर्स बने हुए हैं, इंपॉर्टेंट है। और जो भी ये बोलता है नीट का है कि नहीं, ये सब नीट का है और ये सब नीट में आएगा। और आपने देखा कि मैंने बहुत सी चीजें एनसीईआरटी के, जैसे single cell protein है, ये आता है, पूछा जाता है कि कौन बनाता है, तो आपको पता होना चाहिए कि फ्यूजेरियम बनाता है, स्पाइरुलिना बनाता है, ये सब आपको पता होना चाहिए। तो जो एक्स्ट्रा है वो मैं आपको ऐड करा देती हूँ, और आप एक प्ले, पे, प्लेन पेज और एक पेपर लेके बैठा करो जिसमें आप ये नोट्स बना सको। अगर आप ऐसे ही पढ़ना चाहते हो तो जाओ प्लेलिस्ट में चेक करो, उसमें बहुत शानदार लेक्चर बने हुए हैं। तो सिर्फ हम एनसीईआरटी ही कवर नहीं करते, हम वो सारी चीज़ें कवर करते हैं जो नीट में आने वाली हैं। This is it. I hope you learn and enjoy the session and lecture. See you in the next lecture मेरे प्यारे बच्चों। तब तक thank you so much and bye bye.